हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो स्टूडेंट, आज का हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5 है, क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 10.5 से लिया गया है। पेज नंबर 185 पे आपको मिल जाएगा। तो इस video को हम डिस्कस करेंगे और आप पेपर पेन लेके बैठ जाइए, साथ में लिखते भी रहिए। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में हमसे बोला गया है in figure A B C D are four points on a circle A C and B D intersect at point E such that angle BEC is equal to 130 degree and angle ECD is equal to 20 degree. Find the angle BAC. ठीक है, हमें ये वाला एंगल बताना है। तो सबसे पहले हम गिवन राइट कर लेते हैं। गिवन है हमारे पास angle BEC is equal to 130 degree and angle ECD is equal to 20 degree. हमें फाइंड क्या करना है, फाइंड एंगल BAC। ठीक है, ये हमें एंगल BAC फाइंड करना है। तो आप ध्यान से देखना, सबसे पहले हम यहाँ पे काम करेंगे इस लाइन पर, इस वाले लाइन पर, ठीक है, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट को ई लेट कर लेते हैं। ठीक है, तो हम सबसे पहले इस पॉइंट पे बात करेंगे। तो आप देखो ये वाली जो BD है एक स्ट्रेट लाइन बन रही है, तो ई पॉइंट पर इस एंगल और इस एंगल का सम 180 डिग्री होगा because linear pair angle. So angle B E C plus C E D is equal to 180 degree. Reason linear pair angle. Okay, तो यहां से हमें BEC की वैल्यू पता है 130 डिग्री। एंगल CED हमें फाइंड करना है 180 डिग्री। ठीक है, इसको ले जाके उधर माइनस करेंगे तो क्या होगा, देखो angle CED is equal to 180 degree minus 130 degree, ये हमें मिल जाएगा angle CED is equal to 50 degree. ठीक है, कितना मिल जाएगा, 50 डिग्री। आप देखो अब क्या करेंगे, यहां पर ना ये वाला जो ट्रायंगल है CED, इसमें angle sum property of a triangle use करेंगे और इस एंगल को फाइंड करेंगे, इस एंगल को। ठीक है, तो पहले आप इतना राइट कर लीजिए या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। आगे देखिए क्या होगा, in triangle CED by using angle sum property of a triangle तो angle sum property of a triangle क्या होता है, sum of all angles is equal to 180 degree. तो यहाँ पर देखो एक एंगल ये बन रहा है, एक एंगल ये बन रहा है और एक एंगल D बन रहा है। Means angle CED plus angle ECD plus angle CDE is equal to 180 degree. देखो ये जो CED है ना, CED ये अभी हमने फाइंड किया है यहाँ से कितना, 50 डिग्री प्लस ये जो एंगल ECD है, ECD ये हमें 20 डिग्री दिया गया है क्वेश्चन में, यहाँ से हम आराम से एंगल CDE फाइंड कर सकते हैं इज इक्वल टू 180 डिग्री। तो देखो इन दोनों का सम होगा 70 degree, angle CDE is equal to 180 minus 70 degree, ठीक है। तो यहाँ से देखो क्या मिलेगा, angle CDE is equal to 110 degree. जब 180 माइनस 70 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 110 डिग्री आ जाएगा। लेकिन अब देखो जो एंगल D होगा वही एंगल A होगा, क्योंकि एक थ्योरम होती है angle in the same segment are equal. Also angle BAC is equal to angle CDE. Reason होगा because angles in the same segment of a circle are equal. लेकिन यहाँ से एंगल CDE हमें पता है, वो रख देंगे, angle BAC is equal to 110 degree, और यही हमसे पूछा था, ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा। तो आप चाहें तो video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर राइट डाउन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट इस video में आपको कुछ समझ में आया होगा। अगर ये video आपको पसंद आया है तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं कोशिश करूंगा उसका सोल्यूशन जल्दी दूं। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।